आप एक काम कीजिए ACP साहब, आप हमें रिटर्न में दे दीजिए कि ये लोग यहाँ पर नमाज अदा करेंगे।
मैं पुलिस प्रशासन के बिहाफ पे यहाँ खड़ा हूँ, यहाँ नमाज होती आ रही है और शांतिपूर्वक यहाँ पे नमाज कराने का मैं जिम्मेवार हूँ, ये बात मैं ऑफिशियली
गुरुग्राम में खुले में नमाज का मामला एक बार फिर से गर्मा गया है, जिसके चलते आज जुम्मे की नमाज को लेकर गुरुग्राम हाई अलर्ट पर रहा। 37 जगहों को चिन्हित किया गया है, वहां गुरुग्राम पुलिस और QRT की तैनाती की गई। दरअसल खुले में नमाज को लेकर हिंदू संगठनों ने विरोध जताया था, इसके बाद पुलिस की तैनाती की गई। खुले में नमाज का विरोध करते हुए हिंदू संगठनों का कहना है कि जिस सार्वजनिक जगह पर नमाज की जाती है उस पर बाद में धर्म विशेष के लोग कब्जा कर लेते हैं। हिंदू संगठनों के नेताओं ने जिला प्रशासन से गुहार लगाई थी कि मुस्लिम समाज के लोगों को खुले में नमाज पढ़ने से तुरंत रोका जाए, अन्यथा वो खुद ही उन्हें रोकेंगे।
मेरी प्रतिक्रिया यही है कि गुरुग्राम के हित में जो है, चाहे वो हिंदू है, चाहे वो मुस्लिम है, चाहे वो कोई अन्य भी धार्मिक वर्ग है, कि गुरुग्राम की शांति व्यवस्था को बनाए रखने के लिए जिस प्रकार से विशेष समुदाय को, मुस्लिम समुदाय को यहाँ पर शासन और प्रशासन के माध्यम से शह दी जा रही है, यहाँ पर विरोध करने के बाद भी शासन और प्रशासन पंगु बना बैठा है और यहाँ पर जो है बैरिकेटिंग करके और पुलिस की व्यवस्था करके और मुस्लिम समुदाय को गैर कानूनी तरीके से और यहाँ पर जो नमाज अदा करने की जो इन्होंने अनुमति दी है, ये बहुत दुख का विषय है। बड़ी गुरुग्राम के अंदर मस्जिद नहीं है, ये लोग मस्जिद में जाकर नमाज अदा क्यों नहीं करते? कौन सा कानून, CRPC IPC की कौन सी किताब में ये लिखा हुआ है कि आप सार्वजनिक स्थल के ऊपर, सड़क के ऊपर बैठकर नमाज अदा करें? मैं पूछना चाहता हूँ आपके माध्यम से। अनावश्यक रूप से जब शहर का नागरिक 47 सेक्टर के जो लोग यहाँ पर रहते हैं, जब उनका विरोध है, जब वो चाहते हैं कि यहाँ पर गैर कानूनी तरीके से नमाज अदा ना हो, तो किसने कहा कि आप यहाँ पर नमाज अदा करो?
इसी के मद्देनजर जिला प्रशासन ने जुम्मे की नमाज को लेकर सुरक्षा व्यवस्था को हाई अलर्ट पर रखा। इसी के चलते जब भाजपा के पूर्व जिला अध्यक्ष और अन्य लोग करीब 12:30 बजे नमाज रुकवाने के लिए वहां पहुंचे तो गुरुग्राम पुलिस ने उन्हें नमाज ग्राउंड से बाहर कर दिया।
पर पहुँचे हैं, जिनने विरोध दर्ज करवाया है, जिनके रिप्रेजेंटेटिव्स ने बात की है विषय, और जो इस सेक्टर के हैं जिन्होंने यहाँ पे आपत्ति जो दर्ज कराई है, उनको विशेष रूप से उसमें रखा ही जाएगा, क्योंकि जो सुरक्षा से संबंधित जो उन्होंने अपने इश्यूज़ बताए हैं या फिर जो कानूनी जो उन्होंने रीज़न बताए हैं कि यहाँ नहीं होने चाहिए, तो जिस इलाके के जो नागरिक हैं, जो प्रतिनिधि हैं, विशेष रूप से उनको ज़रूर उसके अंदर रखा जाएगा। और ये यहाँ पे एक स्पेसिफिक इस सेक्टर के लोगों का समस्या है जिनकी जगह पे हो रही है, तो हम उनको विशेष ये मंशा रही इस चीज़ के अंदर।
पिछली बार जो आरोप लगाया गया या उससे पहले भी कुछ लोग हैं जो अपने फेसबुक पे फेम पाने के लिए झूठा इस तरीके की खबरें फैलाते हैं। उनकी बात ही शुरू कैमरा ऑन करके होती है, इस तरीके की स्टेटमेंट बोल करके वो डालते हैं। यहाँ पे पिछले शुक्रवार को या उससे पहले कोई भी किसी भी लड़की के साथ या महिला के साथ कोई भी छेड़खानी की या कोई भी अपराध की ना तो सूचना है, ना शिकायत है और ना ही ये लोग आज बता पाए।
वहीं इस पूरे मसले पर मुस्लिम समाज के लोगों का कहना है कि 2018 में 100 स्थानों पर खुले में नमाज पढ़ने को लेकर विरोध था, जिसके बाद जिला प्रशासन की मध्यस्थता से 37 स्थानों पर खुले में नमाज की इजाजत दी गई, लेकिन अब कुछ हफ्तों से यहां नमाज को लेकर माहौल खराब किया जा रहा है।
किसी भी रेसिडेंशियल साइट से काफ़ी दूर हों, इसलिए नहीं कि छेड़खानियाँ होती हैं, ये तो बिना वजह का इल्ज़ाम है। और यहाँ पर लोग खुदा को के सामने मत्था टेकने आते हैं और हम अपनी प्रार्थना करके यहाँ से जुमे में चले जाते हैं। एक आरोप बार बार लगता आया है कि आप लोग घर में क्यों नहीं नमाज़ पढ़ते हैं। ये बात समझने की है कि हाँ, मुसलमानों को 5 वक्त नमाज दिन में पढ़नी होती है, जो कि वो घर में पढ़ते ही हैं। कुछ नमाज़ें होती हैं जो साथ में पढ़ी जाती हैं, एक साथ खड़े होके, जिनको कांग्रेगेशन अंग्रेज़ी में कहते हैं कि साथ में खड़े होकर आप प्रेयर्स करते हैं। उसमें 3 नमाज़ें हैं, एक जुमे की यानी कि फ्राइडे आफ्टरनून प्रेयर्स जो साथ में खड़े होकर होनी चाहिए, ईद और बकरीद, ये 3 नमाज़ें हैं जो कि होनी चाहिए और ये उन 3 में से एक है जो जुमे को साथ में खड़े होकर हमें करनी चाहिए। बिल्कुल हमको मस्जिद में पढ़ना चाहिए, लेकिन यहाँ हमें समझना पड़ेगा नए गुड़गांव में सिर्फ एक ही छोटी सी मस्जिद है सेक्टर 57 में, अंजुमन जामा मस्जिद, जिसमें इतनी कैपेसिटी नहीं है जितनी कि यहाँ की गुड़गांव में मुसलमान आबादी है। उसको केटर करने के लिए, और हर कोई 57 सेक्टर नहीं पहुँच सकता है क्योंकि काफ़ी बड़ा नया गुड़गांव है, और वो बात समझनी होगी लोगों को कि हमारे पास अलॉटमेंट नहीं हुआ है।
बाकी तो हम नमाज़ अपने घरों में पढ़ते हैं, 8 दिनों जो फ्राइडे की नमाज़ है ये मिल करके पढ़ी जाती है, जिसमें तकरीबन आधा घंटा या 40 मिनट का टाइम लगता है जो सुकून से नमाज़ पढ़ने में। तो ऐसा ही कुछ विवाद हुआ 2018 में, तो फिर सहमति हुई प्रशासन के साथ, संगठन के साथ और मोहम्मडन जो मुस्लिम कमेटी उसके साथ में। इन्होंने कहा आप एक काम करें, जगह कुछ कम करें, 100 जगह ज़्यादा हैं, प्रशासन परेशान होता है। तो 37 जगह पे सहमति जनाब हुई थी। 37 जगह में एक जगह ये भी है। उसके बाद से हमें कोई परेशानी नहीं, प्रशासन आता है और नमाज़ आराम से यहाँ अदा की जाती है। अब 4 हफ्ते से एक दिनेश भारती आते हैं, पहले अकेले आए और फ़ोटो खींच के ले गए। उसके बाद दूसरे फ्राइडे को आए, 2 साथी आए और हुड़दंग मचाना शुरू कर दिया।
कौन है दिनेश भारती?
जी मुझे पता नहीं कहाँ वो बाहर से हैं, यहाँ से तो लोकल तो यहाँ के हैं नहीं वो, बल्कि जो लोकल हैं वो हमसे खुश हैं। झाड़सा के लोग हैं, जहाँ सामान रखते हैं बेचारे, पानी भी पहुँचाते हैं कई मरतबा। वो बाहर का है, हरियाणा का है, राजस्थान का हमें पता नहीं है।
वहीं एसीपी सदर ने बताया कि दिनेश भारती नामक शख्स के खिलाफ सेक्टर 50 थाने में माहौल खराब करने को लेकर मामला भी दर्ज किया गया है। आपको बता दें, दिनेश भारती हिंदू वाहिनी सेना का नेता बताया जा रहा है, जिसकी तरफ से बीते कई हफ्तों से खुले में नमाज का न केवल विरोध किया जा रहा है, बल्कि सोशल मीडिया पर झूठा प्रचार कर माहौल को खराब करने की कोशिशें भी की जा रही है। इन्हीं आरोपों के तहत दिनेश भारती को गिरफ्तार किया गया और गुरुग्राम पुलिस मामले की तफ्तीश कर रही है। आपको बता दें कि साल 2018 में भी इसी तरह खुले में नमाज को लेकर विरोध किया गया था। इसके बाद 37 थानों को जिला प्रशासन की तरफ से नमाज के लिए चिन्हित किया गया। अब देखने वाली बात होगी कि खुले में नमाज का ये मामला कितना तूल पकड़ता है और प्रशासन किस तरह से इसे शांत करवा पाता है। पंजाब केसरी टीवी के लिए गुरुग्राम से नीरज वशिष्ठ की रिपोर्ट।